सब्सक्राइब कर लीजिए Rv चैनल को इस लाल बटन को दबा के, इसके साथ जो घंटी का निशान है इसे भी दबा दिएगा ताकि नए स्मार्टफोन्स की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ बारह हज़ार के आसपास मिलने वाले चार बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मोबाइल्स वीवो, रियलमी, रेडमी और माइक्रोमैक्स की तरफ से। तो इस वीडियो में मैं इन चारों मोबाइल्स में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन चारों में क्या-क्या कमियां हैं, क्या-क्या अच्छाइयाँ हैं और आपको इन सब में से कौन से लेना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा। चलिए बात कर लेते हैं सबसे पहले वीवो की तरफ से आने वाले वीवो के Y20 के बारे में। दोस्तों ये मोबाइल आपको मिल जाएगा तेरह हज़ार में। इसके अंदर आपको यूज़र इंटरफेस कुछ इस तरीके से दिया गया है। आप इसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। यूज़र इंटरफेस मुझे इस मोबाइल का नॉर्मल लगा, थोड़ा सा स्लो एक्सपीरियंस लगा इसका यूज़ करने में मुझे। बाकी दोस्तों तेरह हज़ार में इसमें आपको दी गई है चार जी बी रैम, चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज। डिस्प्ले इसके अंदर आपको दी गई है साढ़े छः इंच की एक नॉच वाले डिज़ाइन के साथ। डिस्प्ले की क्वालिटी इसके अंदर आपको नॉर्मल ही मिलती है। कलर्स ब्राइटनेस वैसे काफ़ी अच्छे हैं, लेकिन इसके अंदर आपको तेरह हज़ार में I P S H D plus की डिस्प्ले दी गई है। तो ये मुझे इसमें कमी लगी, full H D plus display होनी चाहिए थी। इसकी पहली बड़ी खूबी इसका डिज़ाइन है। लुक वाइज डिज़ाइन इसके अंदर आपको बहुत अच्छा मिल जाता है। आप देख सकते हैं लाइट की रिफ्लेक्शन इसके बैक पैनल पे काफ़ी बढ़िया लग रही है। तो दोस्तों डिज़ाइन की क्वालिटी तो इसके अंदर आपको मिलती है प्लास्टिक के टाइप की, तो स्क्रैचेस आसानी से आ जाएंगे। आप इसको बिना कवर के यूज़ मत करिएगा। फिर भी इसका डिज़ाइन जो है लुक वाइज तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। पीछे की तरफ इसमें आपको तीन कैमरे दिए गए हैं। इसमें पहला है तेरह मेगापिक्सल का, बाकी के दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के। फ्रंट कैमरा है इसका आठ मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस इसके अंदर आपको रेट के हिसाब से नॉर्मल ही दी गई है। फिंगरप्रिंट स्कैनर इसमें आपको बैक पैनल पे नहीं दिया गया, इसमें आपको साइड में मिलता है। मैं आपको दिखा देता हूँ। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे तो सिम की ट्रे मिलती है, जिसमें आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो इसके अंदर आपको टाइप सी पोर्ट नहीं दिया गया। फिंगरप्रिंट स्कैनर इसमें आपको साइड में दिया गया है। ये जो पावर का बटन है यही फिंगरप्रिंट स्कैनर भी है। ऊपर की तरफ से आप देखेंगे तो प्लेन डिज़ाइन है। दोस्तों इसके अंदर आपको दूसरी बड़ी खूबी मिलती है इसकी बैटरी। बैटरी दी गई है पाँच हज़ार एम एच की, एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है। बाकी दोस्तों इसके साथ आपको अट्ठारह वाट का चार्जर फास्ट मिलता है। इसके अलावा दोस्तों इसके अंदर आपको प्रोसेसर दिया गया है नॉर्मल ही स्नैपड्रैगन 460। तो अगर आप एक बहुत ज़्यादा हैवी यूज़र हैं, आपको परफॉर्मेंस बढ़िया चाहिए तो प्रोसेसर को लेकर ये मोबाइल नॉर्मल ही है। आपको इतनी फास्ट परफॉर्मेंस इसके अंदर आपको देखने को नहीं मिलती। तो तीन चीज़ें इसके अंदर आपको एवरेज ही मिलती हैं। एक तो इसकी डिस्प्ले जो कि एच डी प्लस है, डिज़ाइन भी नॉर्मल है नॉच वाला, दूसरा कैमरा और तीसरा प्रोसेसर एवरेज है। बाकी दोस्तों डिज़ाइन को लेकर और बैटरी में ये मोबाइल बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है। तो अगर आपको वीवो पे ही भरोसा है तो आप ये मोबाइल ले सकते हैं तेरह हज़ार में, अगर आपकी इसकी ये दो खूबियाँ बहुत ज़्यादा पसंद आई। चलिए बढ़ते हैं अगले मोबाइल की तरफ जो कि है रियलमी का सेवन आई। ये आपको मिल जाएगा बारह हज़ार में। इसके अंदर भी आपको दी गई है वीवो की तरह चार जी बी रैम, चौंसठ जी बी के इंटरनल स्टोरेज, लेकिन इसके अंदर आपको यूज़र इंटरफेस ज़्यादा बेटर दिया गया है। अंदर से चलाने में ये मोबाइल और ज़्यादा अच्छा लगता है। इसकी पहली खूबी है इसकी डिस्प्ले। हालांकि इसके अंदर भी आपको वीवो की तरह एच डी प्लस की डिस्प्ले दी गई है I P S.
लेकिन दोस्तों फ़र्क है डिज़ाइन को लेकर। इसके अंदर आपको डिस्प्ले का डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा दिया गया है। डिस्प्ले के अंदर ही कैमरा है लेफ्ट साइड पर। इसी के साथ इसके अंदर आपको 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट भी दिया गया है डिस्प्ले में। कलर्स और ब्राइटनेस इसके अंदर भी काफ़ी बढ़िया है। दो खूबियाँ और ज़्यादा अच्छी हैं वीवो से। एक तो डिस्प्ले का डिज़ाइन, दूसरा 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट। तो जब आप ऊपर नीचे इसमें स्क्रॉल करते हैं तो आपको ज़्यादा स्मूथ एक्सपीरियंस देखने को मिलता है। यूज़ करने में ये मोबाइल ज़्यादा बढ़िया है। दूसरी बड़ी खूबी इसके अंदर आपको मिलती है इसका डिज़ाइन। आप देख सकते हैं इसके अंदर भी आपको कलर बहुत अच्छा मिल जाता है। हालांकि इसमें भी प्लास्टिक के टाइप का ही डिज़ाइन है। बाकी दोस्तों लुक वाइज डिज़ाइन इसका भी बहुत ज़्यादा शाइनी है। इसकी तीसरी बड़ी खूबी है इसका कैमरा। पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें मेन कैमरा है चौंसठ मेगापिक्सल का, दूसरा आठ मेगापिक्सल का, बाकी के दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के। फ्रंट कैमरा है इसका सोलह मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस इसके अंदर आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। वीवो के वाई ट्वेंटी से ज़्यादा अच्छा कैमरा दिया गया है इसके अंदर आपको, और फिंगरप्रिंट स्कैनर इसमें आपको बैक पैनल पे ही दिया गया है। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे तो सिम की ट्रे, इसमें भी दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं। लेकिन वीवो के वाई ट्वेंटी में आपको टाइप सी पोर्ट नहीं मिलता, इसके अंदर आपको टाइप सी पोर्ट दिया गया है। टाइप सी केबल मिल जाती है इसके साथ आपको। राइट साइड पर वॉल्यूम के बटन और पावर का बटन, ऊपर से देखेंगे तो प्लेन डिज़ाइन है। अब दोस्तों चौथी बड़ी खूबी इसके अंदर आपको जो मिलती है वो है इसकी बैटरी। बैटरी इसके अंदर भी आपको दी गई है पाँच हज़ार एम एच की, अट्ठारह वाट के फास्ट चार्जर के साथ। बैटरी बैकअप इसके अंदर भी आपको आराम से एक दिन का मिल जाता है। बाकी दोस्तों प्रोसेसर को लेकर ये मोबाइल आपको एवरेज ही मिलता है। इसके अंदर आपको स्नैपड्रैगन 662 प्रोसेसर दिया गया है। अगर आप एक बहुत ही ज़्यादा हैवी यूज़र हैं, आपको परफॉर्मेंस ही बहुत बढ़िया चाहिए, तो दोस्तों प्रोसेसर इसके अंदर आपको नॉर्मल मिलता है। वैसे तो वीवो के वाई ट्वेंटी से ज़्यादा अच्छा है, लेकिन दोस्तों फिर भी ये मोबाइल भी नॉर्मल ही है प्रोसेसर को लेकर। एक चीज़ इसमें ये एवरेज है प्रोसेसर, बाकी तो चार चीज़ें बहुत अच्छी मिल जाती हैं। एक तो इसकी डिस्प्ले, दूसरा इसका डिज़ाइन, तीसरा इसका कैमरा और चौथा इसकी बैटरी। चलिए बढ़ते हैं अगले मोबाइल की तरफ, जो कि है रेडमी की तरफ से, रेडमी का नोट 9। दोस्तों ये मोबाइल भी आपको बारह हज़ार में ही मिलता है। इसके अंदर आपको 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट तो नहीं दिया गया डिस्प्ले के अंदर, लेकिन इसमें आपको पहली बड़ी खूबी ये मिलती है, इसके अंदर आपको I P S full H D plus display दी गई है। तो डिस्प्ले की जो क्वालिटी है, कलर्स हैं, वो तो नॉर्मल ही हैं, लेकिन इसमें आपको full H D plus display दी गई है, तो ये चीज़ काफ़ी अच्छी है। डिज़ाइन भी आपको Realme 7i की तरह मिल जाता है, पंच होल कैमरे वाला, साइज़ भी काफ़ी अच्छा है, साढ़े छः इंच का, जैसा आपको वीवो और रियलमी के अंदर दिया गया है। और दोस्तों इसके अंदर भी आपको चार जी बी रैम, चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज दी गई है। दूसरी बड़ी खूबी है इसका डिज़ाइन, लुक वाइज डिज़ाइन इसके अंदर भी आपको काफ़ी अच्छा दिया गया है। इसमें भी प्लास्टिक के टाइप का ही डिज़ाइन है, तो स्क्रैचेस इस पर भी आसानी से आ जाते हैं। आप बिना कवर के इसको भी यूज़ मत करिएगा। सभी में आपको प्लास्टिक के टाइप का ही डिज़ाइन दिया गया है। फिंगरप्रिंट स्कैनर इसमें भी आपको बैक पैनल पे मिल जाता है। बाकी दोस्तों इसके अंदर आपको तीसरी बड़ी खूबी मिलती है इसका कैमरा। इसमें पीछे की तरफ आपको चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें मेन कैमरा है 48 मेगापिक्सल का, दूसरा 8 मेगापिक्सल का, बाकी के दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के। फ्रंट कैमरा है इसका 13 मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस इसके अंदर आपको रेट के हिसाब से काफ़ी अच्छी मिल जाती है। कैमरे को लेकर ये मोबाइल काफ़ी बढ़िया है।
लेफ्ट साइड पर सिम की ट्रे, नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो टाइप सी पोर्ट दिया गया है इसके अंदर भी आपको। तो दोस्तों type C cable Realme seven i और रेडमी के नोट नाइन के साथ मिल जाती है। राइट साइड से आप देखेंगे तो वॉल्यूम के बटन और पावर का बटन, ऊपर की तरफ से आप देखेंगे तो नॉइस कैंसिलेशन माइक दिया गया है और I R blaster भी मिल जाता है, जिससे आपका एम आई रिमोट काम करता है। तो टीवी वगैरह आप इस मोबाइल से चला सकते हैं। अब इस मोबाइल के अंदर आपको चौथी जो अच्छी खूबी मिलती है वो है इसकी बैटरी। बैटरी इसके अंदर आपको दी गई है पाँच हज़ार बीस एम एच की। एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है। इसके साथ आपको साढ़े बाईस वाट का फास्ट चार्जर दिया गया है। तो दोस्तों चार्जर इसके साथ भी काफ़ी बढ़िया मिल जाता है। अब पांचवी चीज़ जो इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी मिलती है वो है इसका प्रोसेसर। इसके अंदर आपको दिया गया है मीडियाटेक का जी एटी फाइव प्रोसेसर। तो अगर आप एक बहुत ज़्यादा हैवी यूज़र हैं, आपको परफॉर्मेंस बढ़िया चाहिए, तो दोस्तों नोट नाइन के अंदर आपको बहुत अच्छी परफॉर्मेंस मिल जाती है। तो लगभग देखा जाए तो हर चीज़ में ये मोबाइल काफ़ी बढ़िया ही है। बस इसके अंदर आपको छोटी सी कमी ये मिलती है, इसके अंदर आपको डिस्प्ले में 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट नहीं दिया गया। दूसरा इसके अंदर आपको डिस्प्ले की जो ब्राइटनेस है वो थोड़ी सी डाउन लगी मुझे। बाकी दोस्तों हर चीज़ में ये मोबाइल बहुत अच्छा ही है। कैमरा भी काफ़ी बढ़िया है, full H D plus display है, प्रोसेसर भी काफ़ी अच्छा दिया गया है, बैटरी भी काफ़ी अच्छी है और डिज़ाइन भी बढ़िया मिल जाता है। चलिए बढ़ते हैं आखिरी मोबाइल की तरफ जो कि है माइक्रोमैक्स की तरफ से, माइक्रोमैक्स का नोट वन। इसके अंदर आपको दोस्तों यूज़र इंटरफेस कुछ इस तरीके से दिया गया है। आप ऐसे ऊपर स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। सबसे अच्छा यूज़र इंटरफेस आपको इसी मोबाइल के अंदर दिया गया है। स्टॉक एंड्रॉयड एक्सपीरियंस मिल जाता है। तो दोस्तों यूज़ करने में ये मोबाइल काफ़ी अच्छा लगता है। एक्स्ट्रा एप्लीकेशंस इसके अंदर आपको देखने को नहीं मिलती। दूसरी अच्छी खूबी है इसकी डिस्प्ले। इसके अंदर आपको I P S full H D plus display दी गई है रेडमी के नोट नाइन की तरह। डिज़ाइन भी आपको पंच होल कैमरे वाला मिल जाता है। तो डिस्प्ले की ब्राइटनेस तो मुझे नॉर्मल लगी, कलर्स काफ़ी अच्छे हैं, डिज़ाइन और साइज़ काफ़ी बढ़िया दिया गया है। साढ़े छः इंच और ज़्यादा ही डिस्प्ले है। तीसरी अच्छी खूबी इसके अंदर आपको मिलती है वो है इसका डिज़ाइन। लुक वाइज आप देख सकते हैं इसका डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा शाइनी है। कुछ इस तरीके से आपको एक्स पैटर्न मिल जाता है बैक पैनल पे, जो काफ़ी अच्छा लगता है। फिंगरप्रिंट स्कैनर बैक पैनल पे ही दिया गया है। और दोस्तों इसके अंदर आपको चौथी जो अच्छी खूबी मिलती है वो है इसका कैमरा। पीछे की तरफ इसमें आपको चार कैमरे दिए गए हैं, इसमें मेन है अड़तालीस मेगापिक्सल का, दूसरा पाँच मेगापिक्सल का, बाकी के दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के। फ्रंट कैमरा है इसका सोलह मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस इसके अंदर भी आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे इस मोबाइल को आपको सिम की ट्रे दी गई है। इसके अंदर भी आप दो सिम कार्ड, एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं। ये सब में खूबी है। टाइप सी पोर्ट इसके अंदर भी आपको दिया गया है, सिर्फ वीवो के वाई ट्वेंटी में नहीं है, बाकी सब में मिल जाता है। ऊपर की तरफ से आप देखेंगे तो नॉइस कैंसिलेशन माइक दिया गया है। अब दोस्तों पांचवी खूबी जो इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी मिलती है वो है इसकी बैटरी। बैटरी इसके अंदर भी आपको दी गई है पाँच हज़ार एम एच की। एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है और इसके साथ भी आपको अट्ठारह वाट का चार्जर फास्ट मिलता है। आखिर में दोस्तों इसकी छठी खूबी है इसका प्रोसेसर। इसके अंदर आपको दिया गया है मीडियाटेक का जी एटी फाइव प्रोसेसर रेडमी के नोट नाइन की तरह। तो हैवी यूज़ के अंदर ये मोबाइल भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है Realme 7i और वीवो के वाई ट्वेंटी से।
इसके अंदर भी आपको चार जी बी रैम, चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज दी गई है। तो ये सारी खूबियाँ कमियाँ हैं इन सारे मोबाइल्स के अंदर। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़, आपको इन सब में से कौन से लेना चाहिए। देखिए दोस्तों, इन सारे मोबाइल्स में ये तीन मोबाइल्स तो सबसे बेस्ट हैं, रेडमी का Note 9, Realme 7i और माइक्रोमैक्स का नोट 1। वीवो के Y20 में सबसे कम खूबियाँ हैं, लेकिन इन तीनों में आपको बहुत अच्छी मिल जाती हैं। अब मैटर ये करता है कि आपको रियलमी पे ज़्यादा भरोसा है, रेडमी पे या फिर माइक्रोमैक्स पे। लेकिन दोस्तों इन तीनों मोबाइल्स में भी कुछ चीज़ें बहुत ज़्यादा अच्छी दी गई हैं, यानी कि इन तीनों मोबाइल्स में कुछ ना कुछ खूबी आपको बहुत अच्छी मिलती हैं। अगर आपको कैमरा और डिस्प्ले अच्छी चाहिए तो आप इन तीनों मोबाइल्स में Realme 7i खरीदिएगा। डिस्प्ले की क्वालिटी और कैमरा इसके अंदर आपको काफ़ी बढ़िया दिया गया है, ये मोबाइल आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। ये दो खूबियों के लिए काफ़ी अच्छा है। माइक्रोमैक्स आपके लिए तीन चीज़ों में ज़्यादा अच्छा रहेगा, इसमें तीन खूबियाँ हैं। एक तो बैटरी अच्छी दी गई है कम कीमत में, दूसरा इसके अंदर आपको यूज़र इंटरफेस काफ़ी अच्छा मिल जाता है। बाकी दोस्तों तीसरी इसकी खूबी ये है, ये एक इंडियन कंपनी का मोबाइल है, तो अगर आपको इंडियन चाहिए तो आप यही मोबाइल खरीदिएगा। इसके अलावा दोस्तों नोट 9 में आपको दो चीज़ें बहुत अच्छी मिल जाती हैं, एक तो काफ़ी बढ़िया प्रोसेसर और दूसरे इसके अंदर भी आपको कैमरा काफ़ी बढ़िया मिल जाता है। तो दोस्तों तीनों मोबाइल्स में दो दो खूबियां हैं। अब अगर आपको इन तीनों में से किसी की भी खूबियां पसंद, ग्यारह बारह हज़ार के बजट में मिलने वाले ये तीनों ही मोबाइल्स बहुत ज़्यादा अच्छे हैं इन कंपनीज़ की तरफ से। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके आपको इन तीनों में कौन सा सबसे ज़्यादा पसंद आया, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा देगा ताकि नए वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।